आज हूं ग्यांजन और ग्यांजनों के बेद के बारे में पढ़ेंगे। पहले हैं ग्यांजन, ग्यांजन कहते इसको हैं। जेन वर्मा के उचारें करते समय बायू उकाबट के साथ मुक से बहाँ निकलती हैं। और उसके असपश्ट उचारें में स्वरों की सायता लेनी पढ़ती हैं। उन्हें व्यांजन कहते हैं। यानि कि यह गया मैंने दिखाया हैं। कर। कर कि नीचे वहनंतने इसका मत्रों कि अध्रा कर। और कि जब उसको पूरा अच्छे से पढ़ेंगे कर। तो आप देखे इस काब बोलने के पीछे आभ्यागी आरे हैं। वो हो जाता है स्वर्ण. यानि कि काब नाम है स्वर्ण। है ना आप स्वार है और ये क्या है व्यांचन ये है व्यांचन तो बना धन और बराबर कर यानि कि हमें व्यांचन को बोलने के लिए स्वार की सहाय का लेनी पड़ती है कोवर्द, चवर्ड़, टवर्ड, कवर्ड और अंतस्त व्यांचन के आएगा अपके योदन रवर्ग और नीचे आएगा उस को व्यांचन जिसमें तालग में सहों दन्द सवों और अतिरीक व्यांचन में डव और डवड देखिये यह तो पुक्त दिखा कि ब्यांजन जो है वो बिना स्वरोग इसाथा से नहीं बोला जा सकता अब मैंचनों के बेर ब्यांजनों के ये ब्यांजनों के किंदे बिरे देर पहला इसफिक है इसफिक है दूसरा अहत्जन और तीछा उश्म व्याजन. उश्म व्याजन. ठीक है? व्याजन कितने कुताप की है? इस फॉर्श में में अट व्याजन और उस में व्याजन. असपर्ष रंजन हमको बोलते हैं जो जीव मुख के किसी ना किसी भाग के असपर्ष करके निकले यादि कि टच होके निकले उसे हम कहते हैं असपर्ष रंजन जैसे काव तो काव में देखिए कंट से आवाज दिकर रही है काव इसी काव जो पूरा में लाएं का, का, वा, आवान वो जो है कंट से निकलता है फिर चावर चा तालू से यादि की निकलती है तावल मुदा, ड था, ड यने की मुदा से थिकलती है तावल ता था, न धा होते हैं तब तो कि लाइन बोली जाती है और पाबाबाबाबाबाब इस देखे, बाब से मदात क्लता है तो ओठ जो है टच होते हैं तो इसकी हे यह सब़ी सब्स लेंजन में आये हैं नेक्स्ट है अंतरस्ट वेंजन, इन वेंजनों के उचारण में जिवा का पुड़ा असपर्स मुख के किसी विसेज बाढ़ने साथ नहीं होता, तो था इनके उचारण में स्वास्त अवरोद बहुत कम होता, यानि जो अंतरस्ट वेंजन में आते हैं, उनमें जरूरी नहीं जरूरी कि कहीं पर मुझ में टॉच हो और इसमें सांस कम लेनी पड़ती है, ऐसे बोलता है, तो सांस कम आता है, इसमें आई के अंतरस्ट वेंजन में चारण है, यारलव, इसमें जरूरी क्यान है, यारलव, उसमें जरूरी क्यान है, यारलव, उसमें जरूरी क्यान है, य पुछ मेंचन का मतलब होता है कि गर्मी, कुछ प्यम्चनों का उचारण करते समय बुकसे वायू टेज गती से रगड खाती हुए निकलती है जिसमें गर्मी पैटा होती है, ऐसे प्यम्चन को प्यम्चन कहलाते हैं, जैसे तालाक्रिस्था, बुदाल्पसथा, दल्पसथा यह जो है, प्रेश होके निकलते हैं, रगड़ती हुए निकलती हैं, इसलिए इक को उसमें बेंचन की कॉलम में रखा हुआ है, तो आज आते पढ़ा बेंचन और बेंचनों के भेद के बादे में, टेक्स्ट अब्रिकम अगली क्लास में पढ़ीगे